Hello friends, welcome to our YouTube channel. तो इस वीडियो हम बात करेंगे हीरो इंडियन सुपर लीग के मैच के बारे में, जो गाइस खेला जाएगा यहाँ से उड़ीसा एफसी और एफसी गोवा के बीच में होने वाले इस मैच के बारे में। तो गाइज इस वीडियो में इन दोनों टीमों का हर एक प्लेयर्स के बारे में फुल डिटेल्स में हम बात करेंगे और उन प्लेयर्स के बारे में बात करेंगे जिनका Dream11 पर काफ़ी लो सिलेक्शन रहेगा और उन्हीं लो सिलेक्शन वाले प्लेयर को आप अपनी टीम में एज ए कैप्टन और एज ए प्लेयर के तौर पर पिक करके चल सकते हो और वही प्लेयर इस मैच में आपको वन साइडेड तीन चार मेंबर तक के लिए विन कराएंगे। तो गाइज वीडियो को अंत तक देखना और ध्यान से देखना, ओके। तो अब नजर डालते हैं सीधे इन दोनों टीमों का हेड टू हेड मैचेस पर। तो गाइज इन दोनों टीमों के बीच में लास्ट पांच हेड टू हेड मैच हुए, जिनमें से उड़ीसा एफसी अभी तक एक भी मैच विन नहीं कर पाई, बल्कि एक मैच ड्रॉ खेला और चार मैच इस टीम ने लॉस भी किए हैं। अटैकिंग वाइज 0.6 गोल पर मैच स्कोर किया, लेकिन डिफेंस से 2.2 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया। कहने का मतलब जब उड़ीसा एफसी गोवा के सामने खेलती है तो पर मैच में ये टीम गोल नहीं कर पाती, बल्कि प्रत्येक दो मैच में एक ही गोल कर पाती है, बल्कि कभी कभी तो गोल भी नहीं कर पाती। लेकिन डिफेंस वाइज प्रत्येक मैच में कम से कम दो और कभी कभी तो इस टीम के सामने तीन या चार गोल तक कंसीड कर देती है। तो परफॉर्मेंस अटैक से लेकर डिफेंस तक उड़ीसा का काफी डाउन देखने को मिलता है हेड टू हेड में। अब गाइस बात करें जो पिछला मैच इन दोनों टीमों के बीच में हुआ, वो मैच एफसी गोवा थ्री वन से मैच को विन कर गई। अटैकिंग वाइज तीन गोल करे गोवा ने, लेकिन डिफेंस से एक गोल कंसीड किया। लेकिन उससे मुकाबले फिर इन दोनों टीमों के बीच मैच हुआ और उस मैच को भी एफसी गोवा वन जीरो से मैच को विन कर गई। और फिर इन दोनों टीमों के बीच मैच हुआ, फिर से एफसी गोवा फोर टू से मैच को विन कर गई। और उससे मुकाबले फिर इन दोनों टीमों के बीच में एक मैच और हुआ और उस मैच को भी एफसी गोवा थ्री जीरो से विन कर गई। तो गाइस हेड टू हेड में तो गोवा का जो परफॉर्मेंस इस टीम के सामने काफ़ी शानदार रखा है, अटैक से लेकर डिफेंस तक। तो इसलिए मैं आज के मैच में भी एफसी गोवा को ही एक फेवरेट टीम मान के चलता हूं। लेकिन गाइस हम बात करेंगे इन दोनों टीमों जो करंट फॉर्म है उसका अकॉर्डिंग जो फिलहाल के टाइम पे जो परफॉर्मेंस है उस पर नजर डालते हैं। तो गाइस उड़ीसा एफसी करंटली छः मैच खेल चुके हैं, जिनमें से इस टीम ने तीन मैच विन भी किए हैं और तीन मैच किए हैं लॉस। अटैकिंग वाइज 2.3 गोल पर मैच स्कोर किया, लेकिन डिफेंस से 2 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया। तो कहने का मतलब अटैकिंग वाइज परफॉर्मेंस अच्छा है इस टीम का, प्रत्येक मैच में ये टीम गोल कर देती है, लेकिन डिफेंसिव वाइज एक टीम कहने के प्रत्येक मैच में एक और कभी कभी तो एक बेहतर टीम के सामने दो या तीन गोल तक कंसीड भी कर देती है। तो परफॉर्मेंस अटैक से लेकर डिफेंस तक इस टीम का इक्वल ही देखने को मिलता है। अब गाइस बात करें जो पिछला मैच ये टीम चेन्नई के सामने टू वन से मैच को लॉस करके आ रही है, उससे भी मुकाबले ये टीम जमशेदपुर एफसी के सामने ये टीम फोर जीरो से मैच को लॉस की और उससे मुकाबले नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड के सामने ये टीम वन जीरो से मैच को विन की है। और एक मैच इस टीम ने केरला ब्लास्टर के सामने खेला और उस मैच को भी ये टीम टू वन से लॉस कर गई। लेकिन उससे मुकाबले ये टीम फाइव जीरो से विन की, लेकिन वो बिहार ये टॉस कप का नाम से एक मैच हुआ था और उस मैच की टीम फाइव जीरो से विन करी। फिर ईस्ट बंगाल के सामने ये टीम सिक्स फोर से मैच को विन कर गई। तो परफॉर्मेंस अगर देखा जाए तो इस टीम ये टीम पर मैच में गोल कर देती है, लेकिन डिफेंसिव वाइज भी कहीं ना कहीं प्रत्येक मैच में टीम गोल कंसीड कर देती है। तो गाइस अब बात आती है एफसी गो जो गोवा का जो करंट फॉर्म है उसका अकॉर्डिंग जो फिलहाल के टाइम पर जो परफॉर्मेंस है उस पर नजर डालते हैं। तो गाइस एफसी गोवा करंटली छः मैच खेल चुके हैं, जिनमें से इस टीम ने दो मैच विन भी किए हैं और एक मैच ड्रॉ भी खेला और तीन मैच इस टीम ने भी लॉस की है। अटैकिंग वाइज जी one point five goal पर मैच स्कोर किया, लेकिन डिफेंस से two point two goal पर मैच स्कोर कंसीड किया। कहने का मतलब ये टीम प्रत्येक मैच में कम से कम वन और कभी कभी तो ये टीम भी पर मैच में दो गोल या तीन गोल भी कर देती है, लेकिन डिफेंसिव वाइज ये टीम प्रत्येक मैच में दो और कभी कभी तो एक बेहतर टीम को और एक एवरेज टीम के सामने भी दो या तीन गोल तक कंसीड कर देती है। तो परफॉर्मेंस अटैक से लेकर डिफेंस तक इस टीम का भी सेम ही देखने को मिलता है। अब गाइस बात करें जो पिछला मैच एफसी गोवा हैदराबाद के सामने वन वन से मैच को ड्रॉ खेलकर आ रही है। अटैकिंग वाइज इस टीम ने एक गोल करा, लेकिन डिफेंस से भी एक ही गोल कंसीड किया, लेकिन उसे मुकाबला पिछला मुकाबला बेंगलुरु एफसी के सामने टीम टू वन से मैच को विन करके आ रही है। अटैकिंग वाइज दो गोल कराए, लेकिन डिफेंस से फिर भी एक गोल कंसीड किया, लेकिन उसे भी मुकाबला बंगाल के सामने ये टीम फोर थ्री से मैच को विन करके आ रही है। तो गाइस रिसेंट के जो तीन मैच इस टीम ने काफी शानदार परफॉर्मेंस किया, पर मैच में गोल किया है, लेकिन डिफेंस भी पर मैच में गोल कंसीड भी किया, लेकिन उसे भी पिछला मुकाबला ये टीम नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड के सामने टू वन से मैच को लॉस करके आ रही है। अटैकिंग वाइज इस टीम ने एक गोल करा, लेकिन डिफेंस से दो गोल कंसीड किए। फिर जमशेदपुर एफसी के सामने टीम थ्री वन से मैच को लॉस करके आ रही है। तो गाइस आप देख सकते हो पिछले पांच मैच इस टीम ने खेले हैं और पांचों मैच में गोल किया है, लेकिन डिफेंस से भी गोल ही कंसीड किया। और एक मैच मुंबई सिटी के सामने खेली और वो मैच ये टीम थ्री जीरो से लॉस कर गई। तो परफॉर्मेंस उस मैच में ही काफी डाउन देखने को मिला, बल्कि सारे मैच में इस टीम ने गोल किए हैं और डिफेंस से भी गोल कंसीड किए हैं। तो गाइस बात आती है इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या हो सकता है हमारे शमोली टीम क्रिएट करने के लिए Dream11 पर। तो गाइस सबसे पहले हमने इन दोनों टीमों का हेड टू हेड मैचेस पर नजर डाली, फिर इन दोनों टीमों को रिसेंट फॉर्म पर नजर डाली। अगर गाइस इन दोनों फॉर्मेट को एक साथ कंपेयर करें कि कौन सी टीम का बेहतर परफॉर्मेंस नजर आता है, तो गाइस हेड टू हेड में तो एफसी गोवा का जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी शानदार है और उड़ीसा का जो उड़ीसा का जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी डाउन है अटैक से लेकर डिफेंस तक। लेकिन रिसेंट फॉर्म पर अगर नज़र डाल जाए दोनों टीमों के पर, तो गाइस दोनों टीमें एवरेज परफॉर्मेंस कर रही हैं, दोनों टीमें अटैकिंग वाइज पर मैच में गोल कर देती हैं, लेकिन डिफेंसिव वाइज भी कहीं ना कहीं गोल कंसीड कर देती हैं। लेकिन एफसी गोवा का जो रिसेंट के तीन मैच हैं वो काफ़ी शानदार खेले हैं, अटैकिंग वाइज पर मैच में गोल किया, लेकिन डिफेंस से भी पर मैच में गोल कंसीड किया। तो गाइस मुझे लगता है कि आज के मैच के लिए एफसी गोवा ही एक फेवरेट टीम होनी चाहिए और इसी के फेवर में हमें अपनी Dream11 की टीम क्रिएट करनी चाहिए। तो गाइस इसलिए अपना इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन अभी के लिए उड़ीसा वन गोल कहीं ना कहीं आ सकता है और आपको कहीं ना कहीं एफसी गोवा की तरफ से दो गोल देखने को मिल सकता है। तो इसलिए अपना इस मैच का स्कोर लाइन पर प्रेडिक्शन वन टू का है और वन टू का प्रेडिक्शन का अनुसार हम अपनी Dream11 की टीम क्रिएट करने वाले हैं Dream11 पर। उससे पहले बात करेंगे इन दोनों टीम जो प्लेयर्स उनके बारे में कि कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए। तो सबसे पहले नजर डालते हैं उड़ीसा एफसी के प्लेयर्स के बारे में।
फिर नज़र डालेंगे एफसी गोवा के जो प्लेयर्स उनके बारे में कि कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए। तो सबसे पहले नज़र डालते हैं उड़ीसा एफसी के प्लेयर्स के बारे में। उससे पहले अगर आप बिल्कुल नए हो और आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो और हाँ बेल आइकन को भी हिट कर सकते हो ताकि आपके पास नोटिफिकेशन हमारी आती रहे। और हाँ इसमें जो फाइनल टीम रहेगी वो आपको मैं टेलीग्राम चैनल पर दूंगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने टॉप के कॉमेंट और इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, आप वहाँ से टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना। लेकिन एक बात याद रखना, इस मैच में आप लेस इन्वेस्ट करना, क्योंकि आज सिर्फ फुटबॉल में एक ही मैच है और वो मैच भी कोई खास देखने को मिला नहीं है। तो प्लीज़ आप इस मैच में इन्वेस्ट कम ही करना, क्योंकि अनएक्सपेक्टेड बहुत जाते हैं आईएसएल के मैच, तो इसलिए बोल रहा हूँ आपसे। ओके, तो अब बात करते हैं सीधे मुद्दे की प्लेयर वाइज की कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए हैं। तो नजर डालते हैं उड़ीसा एफसी के प्लेयर्स के बारे में। तो गाइस उड़ीसा एफसी की टीम की तरफ फिलहाल के टाइम पर जो हाईएस्ट गोल टेकर जावी हर्नांडीज इस टीम की तरफ से तीन गोल कर चुका, ऑब्वियस पिक रहेगा, जरूर टीम में ट्राई करेंगे। और वहीं पर बात करें एरिड है, इस टीम की तरफ से तीन मैच खेले हैं और तीनों मैच में इसने गोल किया है, प्लस ये लालीगा खेल चुका है और टीम का नाम है मलोरका, उसके लिए खेल चुका, परफॉर्मेंस अच्छा करके दे सकता है। और ये मेरे हिसाब से इन्हें टीम का कैप्टन भी बनाना चाहिए, चाहे तो वाइस कैप्टन बना सकते हो। मेरे हिसाब से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ट्राई करके जरूर चलेंगे। लेकिन आफ्टर लाइनअप इसकी पोजीशन जरूर देखेंगे कि इसकी पोजीशन अटैकिंग वाइज है या डिफेंसिव वाइज है, उसके अनुसार और इसको हम अपनी टीम में ट्राई करेंगे। ओके, तो यहाँ से हेक्टर रोड्स इस टीम की तरफ से दो गोल कर चुका, एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है इशाक है जिसने एक गोल किया। और यहाँ से जोनाथा मतलब जोनाथास इस टीम की तरफ से एक गोल कर चुका, लेकिन ये सेंटर फॉरवर्ड के रूप में खेलता है, तो मेरे हिसाब से ना ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ड्रॉप बिल्कुल मत करना। और ये जिस लीग के खेले, इससे पहले जिस लीग में खेला था वहाँ पर इसने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया था, तो यहाँ से ये एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है निखिल राज जो कि एक गोल कर चुका। अब यहाँ से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर मेरे हिसाब से जोनाथन एक इंपॉर्टेंट है और एडिड है, और यहाँ से जावी हर्नांडिज, इनको तो हम अपनी टीम में ट्राई करके चलेंगे चलेंगे। अब नज़र डालते हैं उन प्लेयर्स पर जिन्होंने इस टीम के लिए असिस्ट प्रोवाइड किए हैं, तो नज़र डालते हैं असिस्ट वाले प्लेयर्स पर भी। तो गाइस असिस्ट के मामले में अगर देखा जाए तो जावी हर्नांडीज तीन गोल दो असिस्ट कर चुका, तो ड्रॉप करने की तो कोई मतलब चांस नहीं बनता, तो इसलिए एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है ही, ट्राई करके जरूर चलेंगे। जोनाथास इस टीम की तरफ से एक एक गोल एक असिस्ट कर चुका और मेरे हिसाब से आज इसका गोल आ सकता है, तो कहीं ना कहीं एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा। इसाक इस टीम की तरफ से एक असिस्ट कर चुका, बाकी के जितने भी प्लेयर्स उन सभी ने एक असिस्ट किया, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अब बात करते हैं जो सेकंड टीम उसके जो प्लेयर्स उनके बारे में कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए, तो नजर डालते हैं गोवा के प्लेयर्स के बारे में। तो गाइस एफसी गोवा की टीम की तरफ फिलहाल टाइम पर जो हाईएस्ट गोल टेकर अल्बर्टो इस टीम की तरफ से दो गोल कर चुका और मेरे हिसाब से नहीं, आपका अकॉर्डिंग देखा होगा कि लाइनअप में जब भी आता बंदा, मतलब लाइनअप देखी होगी आपने, तो अटैकिंग पोजीशन रहता है, तो इन्हें ड्रॉप मत करना। एराम है, एराम कैबरेरा इस टीम तरफ से एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इन्हें भी ड्रॉप मत करना। तो मेरे हिसाब से दोनों प्लेयर को पिक करना चाहिए, मैं अपनी टीम में जरूर इन्हें ट्राई करके चलूँगा। फिर मतलब मानता हूँ कि प्रीवियस मैच में इनका खास परफॉर्मेंस रहा नहीं, लेकिन अच्छा परफॉर्म करके दे सकते हैं। देवेंद्र इसने एक गोल किया इस टीम की तरफ से, और यहाँ से जॉर्ज ऑर्टिज जो कि आप जानते हो डिफेंसिव पॉइंट काफ़ी अच्छा देता है, प्लस ये इस टीम तरफ से फर्स्ट चॉइस पेनल्टी टेकर भी है, तो ड्रॉप करने का तो चांस बनता ही नहीं है। और यहाँ से जयसुराज है, ये हिट एंड मिस टाइप का प्लेयर है, लेकिन मैं इसको ज़्यादा रिकमेंडेड नहीं करूँगा, बल्कि आपकी चॉइस है, आप पिक करते हो नहीं करते हो, लेकिन अभी के लिए ड्रॉप। ओके, तो गाइज यहाँ से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है ऑर्टिज है, कबरेरा है और यहाँ से अल्बर्टो है, इनको तो मैं टीम में ट्राई करके चलने वाला हूँ। ओके, तो अब बात करते हैं इस टीम तरफ से कौन से प्लेयर है जिन्होंने असिस्ट प्रोवाइड किए हैं इन प्लेयर्स के लिए, तो नजर डालते हैं असिस्ट वाले प्लेयर्स पर। तो गाइज असिस्ट में हम देखा जाए तो ऑर्टिज है, आप जानते हो कि ये मतलब लंबे समय से आईएसएल में खेल रहा और कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस कर रहा, तो कहने का मतलब आप इन्हें एज ए वाइस कैप्टन बना सकते हो क्योंकि परफॉर्मेंस अच्छा रहता है इसका डिफेंसिव वाइज भी। अल्बर्टो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है ही, और इवान गैरिडो खेलने का चांस थोड़ा सा डाउन है, लेकिन आप चाहे तो मैनेज कर सकते हो। यहाँ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं टॉप टू हैं, इन्हें ट्राई करके जरूर चलेंगे। अब बात आती है इस मैच के स्कोर लाइन प्रेडिक्शन का अकॉर्डिंग क्या रहती है इस मैच में जो हमारी समोलिक टीम है Dream11 पर, तो सीधे अब नजर डालते हैं Dream11 की टीम पर। तो गाइस गोलकीपर में आपके पास दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, एक कैसिंग और एक डीसिंग। आप इन दो में से किसी को भी ट्राई कर सकते हो। मेरा मानना यह है कि उड़ीसा जब भी मतलब गोवा के सामने खेलती है तो परफॉर्मेंस अच्छा नहीं कर पाती, तो शायद इस मैच में उड़ीसा का जो गोलकीपर है वो इस मैच में अच्छा परफॉर्मेंस करके दे सकता है, क्योंकि गोवा इसका अटैकिंग खेलती है इसका अगेंस्ट में। तो यहाँ से एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है इवान गैरिडो, इंपॉर्टेंट है, गोल असिस्ट आया हुआ है, एक इंपॉर्टेंट है। और यहाँ से मोंगली और यहाँ से मतलब हेक्टर रोडस एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है। तो दोनों मतलब तीनों प्लेयर को हम अपनी टीम के लिए अभी के लिए ट्राई करके चले हैं। अब यहाँ से काफ़ी अच्छे और प्लेयर भी हैं, जैसे मतलब गामा है, डिफेंसिव पॉइंट काफ़ी अच्छा देता है, और यहाँ से एम अली है, और बाकी यहाँ से सेबास्टियन फर्नांडीज है, और बाकी को और जो भी प्लेयर्स हैं उन सभी का आपके सामने रिकॉर्ड मतलब परफॉर्मेंस देखा हुआ है, क्योंकि पॉइंट टेबल पर सॉरी क्या बोल रहा हूँ, Dream11 पर उनका पॉइंट दिखाए हुए हैं। और डेलन फॉक्स है जो कि हेडर में काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, और मेरे हिसाब से कोई खास परफॉर्मेंस यहाँ से और किसी का आएगा नहीं, तो इसलिए मैं तीन ही डिफेंडर मान चला हूँ, क्योंकि जब भी दोनों टीमें खेलेंगी तो कहीं ना कहीं आपको दोनों टीमों की तरफ से गोल नजर नजर आएंगे, तो उस कंडीशन में ये तीन ही प्लेयर बेहतर हैं, बाकी को आप ड्रॉ भी कर सकते हो, लेकिन सजेशन नहीं दूंगा। हर्नांडीज एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, गोल और असिस्ट दोनों में कंट्रीब्यूट है, चाहे तो कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। एडुबेड एक ऐसा प्लेयर है जो कि डिफेंसिव पॉइंट तो देता ही देता है, प्लस असिस्ट पोटेंशियल भी रखता है, तो इन दो को मैं ड्रॉप नहीं करना, और यहाँ से अल्बर्टो को भी ड्रॉप नहीं करना। अब आती है विनीत राय और यहाँ से गैब्रियल मार्टिनेस और यहाँ से आपके सामने फर्नांडीज, मतलब इन दो में से किसी एक को ट्राई करना। अब आपकी चॉइस रहेगी किसको ट्राई करते हो, लेकिन मेरे हिसाब से जो गैब्रियल मार्टिनेज है वो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करके दे सकता है एफसी गोवा की ओर से, तो कहीं ना कहीं हमें गैब्रियल मार्टिनेज को ही टीम में ट्राई करना चाहिए। बाकी का आपके सामने रिकॉर्ड है, आपसे आई स्क्रीनशॉट ले सकते हो। बात करें सेंटर फॉरवर्ड में से, ऑर्टिज मेरी फर्स्ट चॉइस रहेगी, कबरेरा एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा। अब आपकी दो चॉइस तो कंप्लीट हो चुकी है, अब जोनाथन है, अब आप इसको पिक करते हो, और यहाँ से एक कबरेरा और भी है, इसके बारे में मुझे सच में पता नहीं क्या है क्या नहीं है, लेकिन जेरी है, शायद अच्छा परफॉर्मेंस ना मिले। आस जयसुराज है, अलेक्जेंडर जयसुराज ट्राई कर सकते हो, लेकिन ऑर्टिज और मैं कबरेरा को टीम में ट्राई करके चला हूँ। ओके, तो बात करें कैप्टन प्लस वाइस कैप्टन की, तो गाइस मेरे टीम का जो कैप्टन है फिलहाल के टाइम पर ऑर्टिज को दे सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और यहाँ से चाहे तो मतलब कैबरेरा है और जावी मतलब हर्नांडीज है जिसने गोल प्लस असिस्ट दोनों में कंट्रीब्यूट किया, तो चाहे तो आप बना सकते हो, लेकिन मुझे लगता है कि हल्का सा अगर रिस्क लेना चाहिए तो जोनाथस पर लेना चाहिए आज, क्योंकि इसका गोल आ सकता है। सिलेक्शन परसेंटेज पर मायने मैं बिल्कुल नहीं रखता, हमेशा अपने फैंटेसी में अपने अकॉर्डिंग खेलता हूँ, जो मतलब लाइनअप अकॉर्डिंग। तो मेरी टीम का भी कैप्टन थोड़ा सा असमंजस में हूँ मैं खुद ही, लेकिन ऑर्टिज मुझे सही लगता है। और वाइस कैप्टन की बात की जाए तो शायद मैं कबरेरा को रखूँ, तो इसलिए अपना के लिए ये टीम कैप्टन वाइस कैप्टन, लेकिन फाइनल टीम आपको Telegram Channel मिलेगी। बात करें फाइनल प्रो के बारे में, तो गाइस फिलहाल के लिए ये टीम है जिसमें कैप्टन मैं ऑर्टिज को रख के चला हूँ, वाइस कैप्टन कबरेरा को रख के चला हूँ। आप चाहे तो सेफ जा सकते हो, जावी हर्नांडेज को कैप्टन प्लस वाइस कैप्टन दे सकते हो। और यहाँ से आपके सामने और भी प्लेयर है, मैं थोड़ा सा रिस्क लेना चाहता हूँ यार, जोनाथन दोनों मतलब जोनाथास को अपनी टीम टीम का कैप्टन बना सकता हूँ, लेकिन आफ्टर लाइनअप अगर लगा कि इस मैच में 90 मिनट खेलेगा तो कहीं ना कहीं इसका परफॉर्मेंस अच्छा आ सकता है। मैं सोच रहा हूँ हल्का सा रिस्क ले लूँ और शायद ना मैं रिस्क ले भी लूँ, लेकिन आफ्टर लाइनअप। ओके, तो फिलहाल के लिए टीम ये है, लेकिन जो टीम में चेंजिंग होगी हम Telegram Channel पर अपडेट कर देंगे। Telegram Channel का लिंक मैंने टॉप के कमेंट में डाला है, वीडियो को डिस्क्रिप्शन में डाला है, जहां से चाहो आप आ सकते हो। ओके, तो thank you so much video complete देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इतने के लिए टेक केयर, बाय।